हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ps Art यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है लीना जैन। आज का हमारा टॉपिक है best hosting website for affiliate marketing. तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि Affiliate Marketing करने के लिए सबसे अच्छी Hosting Website कौन सी है। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक Web Hosting का डिस्काउंट लिंक मिलेगा, जहां से परचेस करने पर आपको मिलेगा टोटल 80% का डिस्काउंट। तो डायरेक्टली जाके परचेस कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और आज के इस वीडियो में हम देख रहे हैं कि Affiliate Marketing करने के लिए सबसे अच्छी Web Hosting कौन सी हो सकती है। तो गाइस यहाँ पर इस वीडियो में हम मेनली दो होस्टिंग साइट के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं चाहता तो सिर्फ एक Hosting Website बता सकता था, लेकिन गाइस क्योंकि मुझे जब रियलाइज हुआ कि अगर मैं दूसरा वाला यहाँ नहीं बताता हूँ कहीं ना कहीं एक गलत बात हो जाएगी, क्योंकि बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस हमको देखने को मिला है पिछले आठ साल के हमारे ओवरऑल स्टैटिस्टिक्स और एनालिटिक्स को जब देखते हैं तो हमें काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिया इस होस्टिंग कंपनी ने, तो हमने उस होस्टिंग कंपनी को भी यहाँ पर ऐड किया है। तो गाइज दोनों के डिस्काउंट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे और अगर आप हमारे डिस्काउंट लिंक का यूज करके परचेस करते हो, यानी कि हमारे डिस्काउंट लिंक पे क्लिक करके फिर आप अगर होस्टिंग परचेस करते हो और परचेस करने के बाद जो रेसिप्ट जनरेट होता है उसका स्क्रीनशॉट लेकर अगर आप मुझे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए Email आईडी पर सेंड करते हो तो अगले 48 घंटे के अंदर अंदर मैं आपको एक न्यूज यानी कि ब्लॉग थीम दूंगा जिसका नाम है न्यूज मैग प्रीमियम थीम, जो साठ डॉलर का है, ठीक है। वो मैं आपको बिल्कुल फ्री में दूंगा लाइफ टाइम के लिए। और दूसरा रहेगा एलिमेंटर प्रो प्लगइन, वो भी आपको लाइफ टाइम के लिए दूंगा, अनलिमिटेड वेबसाइट्स में यूज कर सकते हो। और तीसरा rank math SEO premium plugin, वो भी आप अनलिमिटेड वेबसाइट्स में यूज कर सकते हो और वो भी लाइफ टाइम के लिए रहेगा, ठीक है। तो गाइज ये तीनों चीजें जो है मैं आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दूंगा। अगर आपके पास पहले से होस्टिंग है तो आप मुझे Email आईडी पर कॉन्टैक्ट करें, मैं आपको ये बहुत ही नेग्लिजिबल प्राइस में मैं आपको दे दूंगा ये तीनों चीजें, ठीक है। जो कि लगभग एलिमेंटर प्रो को अगर आप पकड़ के चलो तो पूरे लाइफ टाइम में कम से कम डेढ़ से दो लाख रुपए आपको देने पड़ते हैं, लाइफ टाइम की बात कर लेता हूँ, ठीक है। तो वही चीज वो सब कुछ मैं आपको एक बहुत ही कम प्राइस में दूंगा, ठीक है। आप सोच भी नहीं सकते उतने कम प्राइस में मैं आपको दे दूंगा। तो बस आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो अगर आपको होस्टिंग नहीं चाहिए। अगर होस्टिंग लेते हो तब तो आपको बिल्कुल फ्री में दे दूंगा, ठीक है। चलो अब स्टार्ट करते हैं। देखो गाइज यहाँ पे जो पहले होस्टिंग कंपनी है वो है होस्टिंगर। अब इसको इंट्रोडक्शन की जरूरत है नहीं, कोई डाउट रहता नहीं है होस्टिंगर की जब बात करते हैं, क्योंकि देखो वर्ल्ड वाइड अगर सबसे ज्यादा सेल किसी कंपनी की होती है तो वो होस्टिंगर की होती है। उसका सबसे बड़ा रीजन इनकी प्राइसिंग ही रहती है और अभी इनके प्राइसिंग में आपको और भी ज्यादा गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि नॉर्मली तो एटी परसेंट का डिस्काउंट रहता है ये, लेकिन यहाँ पर अभी आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट और देखने को मिल जाता है, क्योंकि नॉर्मली ये वन फोर्टी नाइन रुपीज का होता है और अभी ये वन ट्वेंटी नाइन रुपीज का है, ठीक है। तो आप हाँ अगर प्रीमियम प्लान लेते हो तो बाकी किसी प्लान में कोई डिस्काउंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट नहीं आया, जो नॉर्मल रहता है वही रहता है। तो अगर आप यहाँ पे देखते हो तो यहाँ पे ये वाला प्लान सस्ता हुआ है, लेकिन ये इस प्लान की प्राइसिंग वही की वही रखी हुई है, ठीक है। चलो अभी होस्टिंगर क्यों, देखो गाइस, होस्टिंगर क्यों, इसका सबसे बड़ा रीजन मैं आपको बताता हूँ। एक तो देखो, सबसे पहली बात वर्डप्रेस कंपनी की, क्योंकि देखो आप ब्लॉग जो बनाने वाले हो एफिलिएट के लिए, Affiliate Marketing के लिए जो ब्लॉग आप बना रहे हो वो आप वर्डप्रेस से बनाने वाले हो, मोस्ट प्रोबेबली सब जने वर्डप्रेस से बनाते हैं, ठीक है। तो वर्डप्रेस कंपनी खुद रिकमेंड करती है होस्टिंगर को, पहला रीजन। दूसरा रहता है इनका रिव्यू जो कि लोगों ने किया है, ठीक है। यहाँ पे 29,150 लोगों ने रिव्यू डाला है, तो अभी 4.6 का इनका रिव्यू आता है ट्रस्ट पायलट पे, गूगल पे 4.8, होस्ट एडवाइस पे 4.6 और डब्ल्यू पी पे 4.7। देखो मैं सबसे ज्यादा ट्रस्ट करता हूँ होस्ट एडवाइस पे, क्योंकि होस्ट एडवाइस एक ऐसी रिव्यू कंपनी है जहां पर सिर्फ और सिर्फ होस्टिंग कंपनी के रिव्यूज डाले जाते हैं। दूसरी बात, होस्ट एडवाइस पे एक बंदा एक से ज्यादा रिव्यू नहीं डाल सकता है, ठीक है, भले अच्छा डालो या खराब डालो, वो डाल, डाल ले ही सकता है। तो मतलब कोई भी कहीं भी बैठ के किसी भी कंपनी को ना तो बदनाम कर सकता है, ना ही उसकी रेपुटेशन बढ़ा सकता है। अच्छा डाल के खराब, अच्छा, अच्छा भी नहीं बना सकता और खराब डाल के खराब भी नहीं बना सकता। तो दोनों ही चीजें यहाँ पे पॉसिबल नहीं है, इसलिए मैं सबसे ज्यादा ट्रस्ट करता हूँ होस्ट एडवाइस पर। होस्ट एडवाइस पर इनका रिव्यू है 4.6 आउट ऑफ 5, तो इसीलिए ऑन एन एवरेज अगर आप देखें तो सभी जगहों पर इनका जो रिव्यू है वो 4.6 रहता ही है आउट ऑफ 5। तो इसीलिए एक बहुत ही कमाल की होस्टिंग कंपनी बन जाती है। और इसके अलावा अगर हमारे खुद का जो है पिछले 8 साल का 9 साल का जो इसका मतलब हमारे एजेंसी का अगर हम देखे चले तो 8 साल का हो चुका है। आ, बाकी अगर मेरा पर्सनल और अगर इसमें जोड़ दूं तो 12 साल से मैं होस्टिंगर यूज कर रहा हूँ, है ना। तो इन 12 सालों में मैंने होस्टिंगर में कभी भी कोई भी इश्यू देखा नहीं है। हाँ, शुरू शुरू में कैसा था होस्टिंगर, अगर उस हिसाब से अगर देखा जाए तो आज के डेट में होस्टिंगर ने बहुत इंप्रूव किया है। लेकिन उस टाइम पे जब मैंने शुरू किया था ना, तब इतनी उतना भी अच्छा परफॉर्म करने वाली कंपनीज नहीं थी, लेकिन आज के डेट में होस्टिंगर ने वहां से उठ के बहुत ज्यादा तरक्की की है। अगर पिछले 4 महीनों की बात करूं, है ना, पिछले 4 महीने की बात करूं तो वैसे तो कंपनी बोलती है 99.95 का अप टाइम देती है, लेकिन पिछले 4 महीनों से अप टाइम 100% चल रहा है, है ना। तो गाइज बहुत ही ज्यादा अपने चीजों को सुधार रहे हैं होस्टिंगर, और अपना सब, भले उनका सपोर्ट हो, भले उनके फीचर्स हो, भले उनकी परफॉर्मेंस हो, सब कुछ इंप्रूव कर रहे हैं। तो टाइम टू टाइम इस कंपनी ने अपने आप को इंप्रूव किया है और इसी वजह से सबसे ज्यादा सेल्स इस कंपनी की होती है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, प्राइसिंग कम रखी है, है ना। तो प्राइसिंग कम रखने में इनका सबसे बड़ा हाथ ये रहा है कि अब आप सोच रहे हो कि इतनी अच्छी चीज है तो फिर प्राइसिंग कम कैसे रखी है। तो इस प्राइसिंग कम करने के लिए भी कुछ ऐसी चीजें होती है जो अगर सही तरीके से कर ले तो प्राइसिंग कम आ जाए। अगर हम देखें होस्टिंगर की खास बात क्यों प्राइसिंग कम रहती है, एच पैनल है इनके पास। देखो कंपनीज क्या करती है, सी पैनल खरीदती है और फिर सी पैनल हमें देती है। जब कंपनी सी पैनल खरीद के हमें देगी तो सी पैनल का खर्चा उनके लगता है। अब इन्होंने लाखों खर्च करके खुद का पैनल बना दिया, कुछ पैनल को एक बार बनाने के लिए, वो सिर्फ बनाने के लिए 20 से 25 लाख रुपए लग जाते हैं एक पैनल बनाने में, ठीक है। उसके बाद उसको लाइफ टाइम मेंटेन करने के लिए लाखों लगते हैं, लेकिन गाइस फिर भी सी पैनल के कॉस्ट से कम पड़ता है। तो इन लोगों ने अपने कॉस्टिंग को इस तरीके से कम किया है, समझदारी दिखाई है, और एक ऐसा पैनल बनाया जो सी पैनल से ज्यादा ईजी है यूज करने में, है ना। तो वहां पर इनको सक्सेस मिली है और इसी वजह से ये अपने प्राइसिंग को हमेशा सस्ता रख पाते हैं। अगर ये भी सी पैनल यूज करते तो इनको भी, ये भी अपना प्राइस कम नहीं रख पाते इतना, ठीक है। ये इनके सक्सेस का सबसे बड़ा एक रीजन रहा है, इन्होंने बाकी दुनिया से हट के चले थोड़ा, ठीक है। चलो ये हो गई बात। अभी नेक्स्ट चीज की बात करें तो हमारा जो एजेंसी में हमने जो चीज देखा है कि एक हमारा ऐसा क्लाइंट है, आगे देखो सब जनों की अगर बात करें, जिन लोगों ने भी अपने पुराने होस्टिंग कंपनी से होस्टिंगर में माइग्रेट किया है, उन लोगों की बात करें तो सबको 5 से 7 गुना ज्यादा ट्रैफिक देखने को मिला है होस्टिंगर आने पर। लेकिन उसमें से एक क्लाइंट ऐसा है जिसका ट्रैफिक 11 गुना बढ़ गया। तो गाइस जब वो ये चीज ज्यादा पुरानी बात नहीं है, लगभग 9 महीने पुरानी बात है, ठीक है। आ, 3 महीने पहले मैंने ये आप, बात आपको सबसे पहले बताई थी कि ऐसा हुआ है, ठीक है। तो 9 महीने पुरानी बात है और उस क्लाइंट का हमने देखा 11 गुना बढ़ा। उसके बाद बहुत सारे लोगों को हमने ये केस स्टडी बताई, हमारे जितने भी क्लाइंट्स हैं, तो उन लोगों ने भी माइग्रेट कराया होस्टिंगर में, लेकिन उन सबका सिर्फ 5 गुना बढ़ा है और 7 गुना बढ़ा है। किसी का 7 गुना ट्रैफिक बढ़ी है, किसी का 5 गुना ट्रैफिक बढ़ी है। लेकिन ये चीज हमने नोटिस की कि हर एक के केस में 5 गुना ट्रैफिक बढ़ता है, ठीक है। ऐसा कोई भी बंदा नहीं है जिसका ट्रैफिक बढ़ा ही नहीं हो, 5 गुना तक बढ़ा ही नहीं हो, ऐसा कोई भी नहीं है। लेकिन 7 गुना 2-4 दिनों के बढ़े, लेकिन एक बंदा, एक ही एक ऐसा बंदा जिसका ट्रैफिक 11 गुना बढ़ा और उसकी जो अर्निंग होती थी हर महीने सौ डॉलर थी, और वो सौ डॉलर पिछले 6 महीने से चल रही थी, तो वो बोला कि सौ डॉलर से आगे बढ़े ही नहीं, ठीक है। तो इसीलिए मैंने कहा कि एक बार होस्टिंग चेंज करके देखो। अब वो बंदा होस्टिंग चेंज करने के 3.5 महीने बाद उसने ये ऑब्जर्व किया कि उसके 11 गुना ट्रैफिक बढ़ गया और जो कि उसके सौ डॉलर बन रहे थे अभी ग्यारह सौ डॉलर बन रहे हैं। बहुत मैसिव चेंज आया, बहुत मैसिव चेंज आया। हमने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था, हमने भी सिर्फ ये सोचा कि अब 5 गुना हो तो हो जाएगा बंदे का, ठीक है, सौ डॉलर कमाता है, पांच सौ डॉलर हो जाएंगे इसके, ठीक है, तो भी वो खुश तो हो ही जाएगा। लेकिन गाइज यहाँ पर हमने जो सोचा उससे भी कुछ बहुत ही बड़ा हो गया और उसके 11 गुना ट्रैफिक बढ़ गया और ग्यारह सौ डॉलर का उसका अभी हर महीने आ रहा है, ग्यारह सौ बारह सौ डॉलर के आसपास आ रहा है। तो गाइज ये इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिली है, तो इसीलिए होस्टिंगर हम रेकमेंड करते हैं, सभी को रेकमेंड करते हैं जो भी आता है, क्योंकि एक तो प्राइस कम रहता है, ये सबसे बड़ा रीजन रहता भी है, ठीक है। अब चलते हैं कि कौन सा होस्टिंग हमें लेना है Affiliate Marketing के लिए। देखो यार, होस्टिंगर में प्लान्स वैसे तो इतने ज्यादा नहीं है, ठीक है, आ, दिखते थोड़े ज्यादा है, है इतने ज्यादा है नहीं। प्रीमियम और बिजनेस दो ही प्लान है अगर आपको शुरू करना है तो, ठीक है। क्लाउड होस्टिंग वगैरह में अगर आप जाना चाहते हो तो बहुत से ऑप्शन है, वो एक अलग चीज है, लेकिन यहाँ पे शुरुआत करने के लिए दो ही प्लान है, तो ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है।
ये देखो कि इन दोनों प्लान में से बेटर कौन सा है। तो सीधा सीधा दिख रहा है जिसकी प्राइस ज्यादा है वो बेटर है, इसमें कोई डाउट नहीं है। प्राइस जहां पे ज्यादा होगी ना वो चीज बेटर होगी, इसमें कोई डाउट कभी रहता ही नहीं है। अब क्यों बेटर है ये समझना जरूरी है गाइस। ये जो सीडीएन है ना, यही सबसे बड़ा फैक्टर है। 25 गुना आपके वेबसाइट की स्पीड को बढ़ा देता है सीडीएन, ठीक है। और जब ऐसा होता है तो आपकी गूगल रैंकिंग इंप्रूव होती है, और जब गूगल रैंकिंग इंप्रूव होती है तो गूगल के फर्स्ट पेज पे आप आ जाते हो। तो ऐसे में फिर आपको ज्यादा ट्रैफिक मिलता है, ज्यादा ट्रैफिक होगा तो ज्यादा एफिलिएट सेल्स होंगे। तो Affiliate Marketing में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि लोग आपके ब्लॉग पे आए सर्च करके, यानी कि आपका Affiliate Marketing जो ब्लॉग आप बनाते हो उसमें लोग सर्च करके आने चाहिए, क्योंकि देखो सर्च वही इंसान करता है जिसको जरूरत होती है, है ना। अगर अभी मुझे मान लो कि स्पोर्ट्स शूज चाहिए तो मैं क्या करूंगा, best sport shoes under five thousand rupees, ठीक है। तो मैं ये सर्च करूंगा कि 5000 के अंदर अंदर कौन से ऐसे जूते हैं जो सबसे सही है। तो मैं यहां पर देखूंगा ये एक ब्लॉग है best buy sneakers and sandals under five thousand for man and women, ठीक है, 5000 के नीचे का ब्लॉग। तो ये रैंक हुआ। तो ये देखो अभी मैंने इस पर क्लिक किया तो मुझे एक ट्रैफिक मिला, ठीक है। तो ये उस बंदे को एक ट्रैफिक मिला। तो क्या हुआ इससे कि इसमें अब क्योंकि मैं बेस्ट क्यों सर्च कर रहा हूं, बेस्ट सर्च कर रहा हूं, मुझे खरीदना है। अगर मुझे जूतों के बारे में सिर्फ जानना होता ना तो मैं बेस्ट कभी टाइप नहीं करता, मैं क्या करता, ये ऐसे ऐसे सर्च करता, बेस्ट हटा देता, स्पोर्ट्स शूज, स्पोर्ट्स शूज को मैं खाली ऐसे टाइप कर देता। अब ये खरीदने वाला कीवर्ड नहीं होता है, ये स्पोर्ट्स शूज के बारे में जानने के लिए होता है। अभी जैसे मुझे कुछ भी जानना होगा ना किसी भी चीज के बारे में, कोई भी दवाई हो गई या फिर कुछ भी हो गया, फॉर एग्जांपल मैं किसी दवाई का नाम यहाँ पे टाइप कर देता हूँ, फिर किसी भी चीज का, विलो बैट, ठीक है। अब मैं विलो बैट मतलब मुझे नहीं पता विलो बैट क्या चीज होती है, बैट होती है पता है, ठीक है, तो विलो बैट क्या चीज होती है ये मैं जानने के लिए सर्च कर रहा हूं। तो यहां पर what is willow in bat, ठीक है, तो ये चीज जो है मैंने यहाँ पे सर्च की, तो ये मैं खरीदने के लिए कर रहा हूं, मुझे खाली जानना है, खरीदना नहीं है मुझे। तो खरीदना होगा ना तो मैं यहाँ पे लगाऊंगा बेस्ट कश्मीर विलो बैट, ठीक है। तो अब मुझे ये खरीदना होगा तो मैं यहाँ पर देखूंगा कि सबसे अच्छे कौन कौन से, तो मैं ये लिस्ट निकालूंगा इसमें से, ठीक है, इस ब्लॉग में से मैं ये लिस्ट निकालूंगा और फिर मुझे जो सही लगेगा वो वाला बैट मैं खरीदूंगा, ठीक है, क्योंकि इस बार मुझे बेस्ट चाहिए था, बेस्ट की लिस्ट मेरे सामने आ गई है। तो गाइस इस तरीके से चीजें लोग सर्च करते हैं। तो आपको ऐसे कीवर्ड्स पर रैंक कराना है अपने Affiliate Marketing Website को कि जिसके थ्रू लोग सर्च करके आए और वो भी इंटेंशनल सर्च हो। इंटेंशनल मतलब खरीदने के इंटेंशन के साथ आए, ना कि नॉलेज लेने के इंटेंशन के साथ आए, ठीक है। तो ऐसे कीवर्ड्स पे जब रैंक होगी आपकी वेबसाइट, तो जब लोग सर्च करके आएंगे, इंटेंशनल सर्च करके आएंगे, तो आपके साइट पर आएंगे और आपके साइट पे अगर उन्हें सही चीज मिल गई, सही अच्छा कंटेंट अगर आपने दिया है उनको, तो वो आपके लिंक के थ्रू खरीदेंगे और आपको कमीशन मिलेगा। तो उसके लिए आपका रैंक होना सबसे जरूरी है। देखो कंटेंट तो आप बना लोगे, ये मुझे पता है। कंटेंट मेरी जो ऑडियंस है, मेरी ऑडियंस काफी सही लगती है मुझे, क्योंकि यार आ, मेरी ऑडियंस के कमेंट्स पढ़ के मैं समझ जाता हूँ कि समझदार ऑडियंस है, ठीक है। तो इसीलिए भले ही कम ऑडियंस है, लेकिन मैं बात समझता हूँ कि मेरे जो ऑडियंस, जितने भी लोग मेरे पास आ रहे हैं ना, वो अपने लाइफ में कुछ ना कुछ करना चाहते हैं। तो इसलिए मुझे ये समझ में आता है कि आप लोग कंटेंट तो बना लोगे अच्छा, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज है कि रैंक होना चाहिए। रैंक होने के लिए सिर्फ अच्छे कंटेंट से ही रैंक नहीं होते हैं, होस्टिंग अच्छी होनी चाहिए सबसे पहली चीज, ठीक है। ऐसे तो बहुत सारी चीजें हैं, होस्टिंग अच्छी होनी चाहिए, अच्छा एसईओ करना पड़ता है, ठीक है, लेकिन अच्छा एसईओ मतलब एसईओ में गलती नहीं करनी होती। मैं सिर्फ, मेरा कहने का मतलब ये है, एसईओ में कुछ गलती नहीं करनी है आपको, ज्यादा एसईओ नहीं किया कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एसईओ के अंदर जैसे कि एक पेज पे एक ही एक एच वन टैग होना चाहिए, ठीक है। अगर आपने दो दो हेडिंग डाल दी एक ही पेज में तो वो गलत एसईओ है। एक पेज में एच वन टैग एक ही हो सकता है, एच टू कितना भी कर लो, एच थ्री कितना भी कर लो, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एच वन एक ही हो सकता है। तो वो चीज का आपको ध्यान रखना है। तो वो सब चीजें अगर आप ध्यान रखते हो, इमेज के अंदर आपको ऑल्ट एट्रीब्यूट डालना है, ठीक है, ज्यादा ऑप्टिमाइज करो नहीं करो, ऑल्ट एट्रीब्यूट डालना जरूर है आपको। तो ऐसे छोटी छोटी चीजें होती है इसका आपको ध्यान रखना पड़ता है। अगर वो सब अगर आप कर लेते हो तो काम हो जाएगा, बाकी तो देखो कंटेंट सब कुछ अपने आप ही कर लेता है, कंटेंट अच्छा होगा तो वैसे भी सारा काम हो जाता है। लेकिन अगर आपका साइट का अप टाइम अच्छा नहीं है, साइट की स्पीड अच्छी नहीं है, तो क्या करोगे, तो आपका कंटेंट भी कुछ नहीं कर सकता। तो इसीलिए होस्टिंग काम आती है वहां पे। तो अच्छे जगह से होस्टिंग लोगे तो फर्क नहीं, तो इतनी सारी होस्टिंग कंपनीज की जरूरत क्या थी इस दुनिया में, है ना। तो इसीलिए उसका सबसे बड़ा रीजन ये निकल के आता है, और यहाँ पे सीडीएन आपको रैंक करने में हेल्प करता है, ठीक है। और ये है आपका मंथली ट्रैफिक, जहां पर लिखा हुआ एक लाख ट्रैफिक आ सकता है, लेकिन गाइज एक्चुअल सच्चाई इसकी यहाँ पे है अनलिमिटेड है, जितना चाहे उतना ट्रैफिक लेकर आओ, एक लाख तो कुछ नहीं है। तो फिर एक लाख लिखा गाइज, ये मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, जब कोई किसी को कम बोलता है और ज्यादा देता है ना, तो वो लोग वैसे ही खुश हो जाते हैं। तो क्या फिर लोग होस्टिंग के साथ बने रहेंगे, लोग ये सोचेंगे यार एक लाख बोला था, हमारा दस लाख का ट्रैफिक आ गया, फिर भी साइट चालू है, ठीक है। तो मतलब ये रहता है कि तब आपको ऐसा लगेगा कि यार ये कंपनी तो अच्छी, एक लाख बोल के दस लाख का ट्रैफिक तक दे देते हैं, तो अब तो हम इसी के साथ बने रहेंगे लाइफ टाइम तक, ये चीज है। आप थोड़ा सा नीचे आते हैं इसमें, आ, नीचे आके मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ यहाँ पे, हाँ ये रहा। अगर आप अमेज़न अफिलिएट करते हो तो अमेज़न अफिलिएट को बहुत ही आसानी से करने के लिए आपको ये प्लगइन मिल जाता है, ठीक है। यहाँ से आप अपने अमेज़न साइट के साथ जो है लिंक कर लो, और वहां से फिर आपको फिर कभी भी किसी इमेज के लिए या फिर किसी बटन के लिए आपको वहां तक तो जाना नहीं पड़ेगा। आपको ऑटोमेटिक बटन के साथ आपको एक अफिलिएट वेबसाइट डाल बनाने के लिए सारी चॉइसेस यहाँ पे मिल जाते हैं। तो ये वाला प्लगइन आपको प्रीमियम प्लगइन है, आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाता है अगर आप ये वाला प्लान लेते हो तो, ठीक है। तो ये एक फायदा और इस प्लान में देखने को मिल जाता है। तो गाइज अगर आप होस्टिंगर से लेते हो तो मेरे हिसाब से आपको लेना चाहिए बिजनेस प्लान, क्योंकि देखो अगर आप अपना करियर बनाने के लिए कर रहे हो ना, Affiliate Marketing को आप अपना करियर सेलेक्ट कर चुके हो और उसमें आपको आगे बढ़ना है, तो सीधा सीधा कॉन्सेप्ट यही है कि आप सीरियसली उसके पीछे लग जाओ। अगर सीरियसली अगर आप लग रहे हो तो मैं कहूंगा कि आप ये वाला प्लान लो। ट्राई कर रहे हो, पढ़ाई के साथ कर रहे हो, अगर नहीं भी हो तो आपको फर्क नहीं पड़ता है, और हो गया तो अच्छी बात है। ऐसी अगर आपकी सोच है तो आपको प्रीमियम ले लेना चाहिए, क्योंकि मुझे पता है पढ़ाई के साथ में आप डेली तो उस पर काम नहीं कर पाओगे, कम से कम एग्जाम के टाइम पे, प्रैक्टिकल एग्जाम के टाइम पे तो आपको रुकना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे में रुकने वाली चीज नहीं है, ऑनलाइन में आप रुक नहीं सकते हो। रेगुलरिटी तो आपको बना के रखना पड़ेगा, आपको कंसिस्टेंसी के साथ डालना पड़ेगा, कंसिस्टेंसी आप नहीं छोड़ सकते अगर आपको सीरियस काम करना है तो। और अगर आप सीरियस काम कर ही रहे हो, कंसिस्टेंसी नहीं छोड़ रहे हो, कंसिस्टेंसी बना के रखते हो, तो गाइस ये वाला प्लान लो, आपको जल्दी सक्सेस मिलेगा इस प्लान में, ठीक है। कितना टाइम के लेना है तो सीधे से जवाब है गाइस चार साल, क्योंकि चार साल में आपको सबसे ज्यादा सस्ता पड़ता है होस्टिंगर के केस में, ठीक है। तो चलो ये क्लियर हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट कंपनी की तरफ। तो गाइस नेक्स्ट कंपनी है केमी क्लाउड। देखो गाइस केमी क्लाउड की बात मैं करूँ ना तो मुझसे अगर कोई रात को उठा के पूछ लेना कि होस्ट कौन सी होस्टिंग कंपनी लेनी चाहिए Affiliate Marketing के लिए हो चाहे ई कॉमर्स के लिए हो, तो मैं उनको एक ही एक जवाब दूंगा, केमी क्लाउड ना। अभी तक आप होस्टिंगर के बारे में सुन रहे थे, आपको लग रहा है यार ये बंदा अभी तक तो होस्टिंग के बारे में बोल रहा था, अभी एकदम से केमी क्लाउड। होस्टिंगर एक अलग लेवल पे काम करने वाली कंपनी है, केमी क्लाउड एक और अलग लेवल पे काम करने वाली कंपनी है। अब इस अलग लेवल का मेरे कहने का मतलब ये है कि होस्टिंगर में आपको जो जो प्लान्स मैंने बताया ना वो क्लाउड होस्टिंग नहीं थे। क्लाउड होस्टिंग की बात करें अगर होस्टिंगर में तो ये बहुत ज्यादा महंगा पड़ता है, है ना। लेकिन ये पूरी कंपनी ही क्लाउड सर्वर पे काम करती है केमी क्लाउड। मतलब होस्टिंगर जहां आपको 99.95% का अपटाइम देती है, केमी क्लाउड आपको 100% का अपटाइम की गारंटी देती है। केमी क्लाउड आपको होस्टिंगर हो सकता है कभी 100% का अपटाइम दे दे, चार महीने से दे रहा है, लेकिन केमी क्लाउड आपको हमेशा लाइफ टाइम अप टाइम देगा 100% का। अब क्योंकि क्लाउड सर्वर पे है तो आपको अच्छी खासी स्पीड मिलेगी और अप टाइम का तो कोई गारंटी है ही है, क्योंकि केमी क्लाउड यार क्लाउड सर्वर, क्लाउड सर्वर का मतलब क्या होता है, एक पर्टिकुलर सर्वर पे नहीं है आपकी वेबसाइट, बहुत सारे सर्वर्स के एक नेटवर्क में है आपकी वेबसाइट। तो अगर एक दो तीन चार सर्वर खराब भी हो गए ना उसमें तो फर्क नहीं पड़ेगा, आपकी वेबसाइट तब भी चलती रहेगी। तो ये खास बात हो जाती है केमी क्लाउड की। अभी केमी क्लाउड का अगर आप रिव्यू देखोगे तो होस्टिंगर का रिव्यू 4.6 था, केमी क्लाउड में देखो 5 out of 5, 5 out of 5, 5 out of 5 और 4.9 out of 5। Host advice 5 out of 5 है, तो मैं सबसे ज्यादा ट्रस्ट इस पे करता हूँ, ठीक है। लेकिन जब सब जगहों पे 5 आउट ऑफ 5 है तो गाइस एक बहुत ही आउटस्टैंडिंग निकल के आती है वेबसाइट। होस्टिंगर में मैं 30 डेज की मनी बैक गारंटी थी, यहाँ पे 45 डेज की मनी बैक गारंटी है। यहाँ पर आपको होस्टिंगर में आपको सीडीएन मिलता था, क्विक सीडीएन, यहाँ पर आपको क्विक सीडीएन भी मिलता है, क्लाउडफ्लेयर सीडीएन भी मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर आपको होस्टिंगर में मैक्सिमम आपको टू जीबी का रैम मिलता था। क्लाउड होस्टिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर आप नॉर्मल होस्टिंग लेते हो आपको टू जीबी का रैम मिलता है आ, इसमें, ठीक है। टू जीबी का रैम से तो ये कंपनी शुरुआत करती है, केमी क्लाउड जो है टू जीबी रैम से शुरुआत करती है। सबसे सस्ता वाला प्लान है, यहाँ पे टू जीबी मिलता है, इसमें फोर जीबी मिलता है और इसमें सिक्स जीबी मिलता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको वन कोर सीपीयू मिलता है, यहाँ पे टू कोर सीपीयू और यहाँ पे थ्री कोर सीपीयू मिलता है। तो थ्री कोर सीपीयू तो आपको लेने के लिए हजार रुपए देने पड़ते हैं होस्टिंगर में, यहाँ पर आपको पांच डॉलर देने पड़ेंगे। पांच डॉलर का मतलब होता है चार सौ रुपए, चार सौ रुपए पर मंथ में आपको यहाँ पे थ्री कोर सीपीयू देखने को मिल जाता है। तो सीधा सीधा कॉन्सेप्ट ये है गाइस कि यहाँ पे आपको बेटर क्लाउड होस्टिंग कम प्राइस में मिलता है। अगर किसी को क्लाउड होस्टिंग मिल रहा है इतने कम प्राइस में, तो मुझे तो ये बात पक्का पता है कि आप लोग क्लाउड होस्टिंग ही लोगे, क्योंकि क्लाउड होस्टिंग का कोई मुकाबला नहीं है। अब फिर केमी क्लाउड को ज्यादा लोग, होस्टिंगर जितने ज्यादा लोग क्यों नहीं लेते गाइस? इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि होस्टिंगर में आप पेमेंट बहुत आसानी से कर सकते हो, पेटीएम से कर लो, यूपीआई से कर लो, जैसे चाहे वैसे कर लो, है ना। यहां पर यार देखो डॉलर में है, जब डॉलर में आपको पे करना पड़ता है तो आप इंटरनेशनल पेमेंट कर रहे हो। इंटरनेशनल पेमेंट के लिए आपको या तो क्रेडिट कार्ड होना चाहिए या फिर डेबिट कार्ड में इंटरनेशनल पेमेंट ऑन होना चाहिए, ठीक है। अगर ये दोनों में से कोई केस है आपका तो आप अपना बहुत पैसा बचा सकते हो केमी क्लाउड में, ठीक है। ये एक बहुत बढ़िया ऑप्शन रह जाता है, ठीक है। तो ये चीज है। अब केमी क्लाउड की अच्छी बात यह है कि जैसा कि मैंने कहा था, मैं आठ साल से केमी क्लाउड को यूज कर रहा हूं और बारह साल से होस्टिंगर को यूज कर रहा हूं, और आठ साल से केमी क्लाउड को यूज कर रहा हूं, इसी वजह से मैंने इस वीडियो के अंदर केमी क्लाउड को ऐड किया है। अब मैंने कहा था कि ग्यारह परसेंट, ग्यारह गुना एक बंदे का ट्रैफिक बढ़ा था होस्टिंगर में। अब केमी क्लाउड की सच्चाई बताऊं तो पिछले आठ साल में इसको यूज कर रहा हूं, तीन ऐसे बंदे जिसका पंद्रह गुना बढ़ चुका है, पंद्रह गुना ट्रैफिक तीन गुना बढ़ा। हाँ, अब उनका अर्निंग सौ डॉलर से ग्यारह सौ डॉलर हो गया, ऐसा नहीं बोल सकता मैं, क्योंकि उनका ब्लॉग था ही नहीं, उनका ई कॉमर्स वेबसाइट था। तो ई कॉमर्स वेबसाइट में उनका पंद्रह गुना ट्रैफिक आया और सेल्स तो गाइज वही चीज रहने वाली है। जब कोई चीज बंदा कोई खरीद रहा है ना, तो वो डिपेंड करता है खरीदने पे। एक होता है ब्लॉग जिसपे बस लोग आ जाए उतने में हमें पैसा मिल जाता है। ई कॉमर्स साइट में क्या होता है, लोगों को खरीदना पड़ता है, है ना। तो उसके जो सेल्स है वो भी पंद्रह गुना बढ़ गए, है ना। जितना उनको पहले सेल्स मिल रहे थे उससे पंद्रह गुना ज्यादा सेल्स उनको मिलने लग गया जब पंद्रह गुना ट्रैफिक आया तो। क्योंकि देखो सीधी सी बात यह है कि जितना दिखेगा उतना बिकेगा, है ना। तो वो चीज यहाँ पर फिर से अप्लाई हो जाती है। तो अब केमी क्लाउड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको सपोर्ट बहुत अच्छा मिलता है और सबसे बड़ी चीज है कि सपोर्ट लेने की भी जरूरत नहीं पड़ने वाली है आपको। इतना तगड़ा जो है इनका माहौल रहता है कि मतलब ये हर चीज को एकदम परफेक्ट करते हैं। One click install, WordPress staging, daily backup, SSL certificate, email service, light speed cache, इसके अलावा फास्ट कैशे इंजन, क्लाउडफ्लेयर का सीडीएन, सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलता था एक ही जगह पे। तो अब यहाँ पर सवाल ये आता है कौन सा प्लान ले। तो गाइस प्लान की बात करें तो यहाँ पर आप इन तीनों में से कोई भी ले सकते हो, बस आपको एक चीज दिमाग में रखना है, ज्यादा कुछ भी नहीं सोचना, आपको कितने वेबसाइट्स होस्ट करने हैं। अगर आपको एक ही वेबसाइट होस्ट करना है तो इस वाले प्लान को शुरू कर लो, क्योंकि देखो हंड्रेड परसेंट अप टाइम आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा, ठीक है। एनवीएमई स्टोरेज सब सस्ते प्लान में मिल जाता है यहाँ पर। होस्टिंगर में क्या रहता है कि एनवीएमई स्टोरेज आपको सस्ते वाले प्लान में नहीं मिलता है, ठीक है। एनवीएमई आपको यही देखने को मिलता है, ठीक है। तो एनवीएमई ज्यादा फास्ट होता है एसएसडी से, और ये आपको यही मिल जाता है, अनलिमिटेड बैंडविड्थ भी मिल जाता है आपको यहाँ पे, और एसएसएल, सीडीएन सब कुछ आपको यहाँ पे पहले प्लान में मिल जाता है। सीडीएन सारे प्लान में अप्लाइड है, इसीलिए यहाँ पर अलग से नीचे लिखा हुआ है। जो चीज सब में अप्लाइड होता है ना उसको हर प्लान में लिखते नहीं, उसको अलग से लिखते हैं। तो हर जगह, और सीडीएन ये वाला भी मिलता है और क्विक सीडीएन भी मिलता है। क्विक सीडीएन मिलता है तो उसका प्रूफ क्या है गाइस, देखो अगर लाइट स्पीड सर्वर होगा ना तो क्विक सीडीएन भी है, ये होता है लाइट स्पीड सर्वर के साथ में आता है। और लाइट स्पीड सर्वर के साथ में सिर्फ क्विक सीडीएन नहीं, एल एस कैशे भी आता है, लाइट स्पीड कैशे, यहाँ पर आपको नीचे लिखा हुआ मिल जाएगा, फास्टेस्ट कैशे इंजन, ये भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो ये रहा लाइट स्पीड कैशे, ये भी मिल जाता है आपको। तो क्विक सीडीएन भी है और क्लाउड, अब जब क्लाउड फ्लेयर सीडीएन मिल रहा है किसी को तो वो क्विक सीडीएन क्यों लेगा, है ना। क्लाउड फ्लेयर सबसे दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है सीडीएन की, तो वो अगर आपको मिल जाता है फ्री में तो कौन लेगा उसके बाद। और बाकी आपको अनलिमिटेड वेबसाइट यहाँ मिल जाता है। और देखो देखो स्टोरेज आप देख रहे हो ना, थर्टी जीबी ट्वेंटी जीबी, वो थोड़ा कम लगता होगा, लेकिन यहाँ पे आई नोट रेस्ट्रिक्शंस नहीं है, इसीलिए आप तीस जीबी स्टोरेज को पूरा यूज कर सकते हो, ये एक अच्छी बात है। और तीस जीबी स्टोरेज की आपको जरूरत पड़ने वाली नहीं है। अगर आप पांच साल भी यूज करते हो ना, आपने पांच साल तक अपने वेबसाइट पर डेली कंटेंट डालते हो, ठीक है, अगर आप पांच साल तक अपने वेबसाइट पर डेली कंटेंट डालते हो तो उस केस में भी मैं कहूंगा सिर्फ पांच जीबी से ज्यादा स्टोरेज आपके खर्च नहीं होने वाला है, ये मेरी गारंटी है, पांच साल में। तब भी पच्चीस जीबी आपके खाली खाली रहेगी अगर आप ये वाला प्लान लेते हो। ये वाला लोगे तो आपका पंद्रह जीबी तब भी खाली रहेगा, इसकी मैं गारंटी देता हूं, क्योंकि स्टोरेज इतना ज्यादा बताया जाता है आपको, दिया जाता है आपको, लेकिन अब इसके पीछे बहुत सारी कहानी है। तीस जीबी स्टोरेज आपको मिलता है, इसका मतलब एक्चुअल में आपको छह सौ जीबी मिलता है, है ना। अब छह सौ जीबी कैसे मिलता है, क्योंकि ट्वेंटी डेज तक आपके हर एक दिन के बैकअप को रखा जाता है। अब तीस जीबी को ट्वेंटी डेज तक अगर रखना है, हर रोज बैकअप लिया जाता है, तो छह सौ जीबी का तो बैकअप लेंगे ना, तो छह सौ जीबी आपके लिए कंपनी खाली रखती है, है ना। तो वो एक टोटली डिफरेंट कॉन्सेप्ट पे काम करते हैं। तो ऐसे में क्या रहता है आ, कि आपको यहाँ पर क्या है, स्टोरेज का इतना दिमाग लगाना नहीं है, स्टोरेज कभी भी मत देखना, स्टोरेज इतना देखना कि पांच जीबी है कि नहीं है। अगर पांच जीबी है शुरू कर लो, मैं ये बोलता हूँ, ठीक है। वहां पे फोर्टी जीबी स्टोरेज मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको क्या है कि थ्री कोर सीपीयू और सिक्स जीबी रैम आपको मिलता है। पहले प्लान में दो जीबी रैम है और ये two into two four GB RAM हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे three into two, three into two और यहाँ पे सिक्स जीबी रैम हो जाएगा, और थ्री कोर सीपीयू आपको यहाँ पे मिल जाता है। थ्री कोर सीपीयू मिलने का मतलब ये है इसकी आपको थोर का हथौड़ा मिल गया, वैसा समझ लो आप। <laughs> कहने का मतलब ये है कि बहुत ज्यादा पावर होती है इस प्लान में, बहुत पावर है, है ना, कि आप सोच भी नहीं सकते हो कि आप कितना, मतलब यहाँ पर आपको पावर मिल जाता है, आप इस इमेजिन भी नहीं कर सकते उस लेवल पर आपको जो है परफॉर्मेंस इस प्लान में देखने को मिलेगी वर्डप्रेस सर्वर में, है ना। क्योंकि थ्री कोर सीपीयू मतलब होता है तीन तीन सीपीयू, तीन सीपीयू की ताकत आपको एक ही जगह मिल जाती है। आपका लैपटॉप या फिर आपका पीसी, आपका मोबाइल आप जो यूज कर रहे हो ना, उसमें कितना सीपीयू है, एक है, यहाँ पर तीन मिलता है आपको, बहुत फर्क पड़ जाता है इस चीज का, ठीक है। सो गाइस मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब मैं आपको इनमें से कौन सा प्लान अगर मैं सर्च करूंगा, मैं आपको जैसे बोलूंगा कि वर्डप्रेस प्रो प्लान लो, क्योंकि देखो अगर मान लो कि आज आप सोच रहे हो कि एक ही वेबसाइट चाहिए आपको, हो सकता है एक महीने बाद आप सोचो कि एक और वेबसाइट बना लेते हैं, तो उसके लिए आप जो डोमेन लोगे तो डालोगे कहाँ पे, इसमें तो एक एक ही वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। तो ऐसे में यहाँ पर आप दूसरे वाला प्लान लोगे तो आप इसमें अनलिमिटेड वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। तो ये मेरा सजेशन रहेगा। और कितने टाइम के लेना तो तीन साल के लो, है ना, मंथली, एनुअली और ट्राइनली। आपको मंथली कभी नहीं लेना है क्योंकि मंथली ले लिया तो आप फंस जाओगे। एक महीने का चौदह डॉलर है, गलती से ही मत लेना, है ना। और जब अगले महीने रिन्यू कराओगे ना वापस चौदह डॉलर देने पड़ेंगे। यहाँ पर आप मंथली लेते हो सिर्फ दो डॉलर देने, तो मतलब बहुत ही सस्ता पड़ जाता है जब आप तीन साल के लिए लेते हो तो। तो मंथली वाली गलती कभी मत करना। एक दो जनों ने मेरे सब्सक्राइबर्स ऐसी गलती की है, उन लोगों ने फिर उसको रिटर्न किया, रिटर्न करके फिर ईयरली लिया है, ठीक है। तो ईयरली लो, तीन साल के लिए लो, लेकिन मंथली नहीं लेना है आपको, ठीक है, ये गलती मत करना, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी कोई डाउट है तो आपसे कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। बाकी सारे डिटेल्स मैंने आपको पहले इस वीडियो में बता दिया है कि जो प्रीमियम थीम्स और प्लगइन्स है उसके लिए आपको क्या करना है। तो वीडियो के शुरू में आप वापस सुन लेना। ईमेल आईडी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर आपको खाली हमारे लिंक के थ्रू होस्टिंग लेके स्क्रीनशॉट सेंड करना है। अगर आपको होस्टिंग नहीं लेना है तो आप मुझसे अलग से कॉन्टैक्ट कर सकते हो, मैं आपको प्रीमियम थीम्स और प्लगइन्स बहुत ही कम प्राइस में प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि सब कुछ सही लगा होगा और वीडियो से वीडियो लाइक जरूर कर दे, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। दोस्तों आज वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।